हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर तीन एसिड दिए गए हैं और उनका acidic order निकालना है। किसी भी की, किसी भी एसिड का acidic order निकालने के लिए सबसे सबसे पहले हम उसका कॉन्जुगेटिव बेस बनाते हैं। हमने उसका कॉन्जुगेट बेस बनाया, इसमें से एक H प्लस आयन निकाल दो और कॉन्जुगेट बेस बन जाएगा। ऐसे हमने तीनों एसिड के कॉन्जुगेट कॉन्जुगेट बेस बनाते हैं सबसे पहले। ये हमारा कॉन्जुगेट बेस तैयार हो गया। अभी इसमें हम देखते हैं कि इसका हाइब्रिडाइजेशन, यहाँ पर कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन देखते हैं या sp हाइब्रिडाइजेशन है, इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन देखते हैं, इसका sp2 है एंड इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन हम देखते हैं sp3 है। हम अच्छे से जानते हैं कि, कि इसका हाइब्रिडाइजेशन होता है। इलेक्ट्रोनेगेटिव की बात करते हैं sp, sp2 and sp3 में, तो sp की electronegative is, is greater than sp2 then sp3, ठीक है। जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिव ज़्यादा होगी वो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा खींचेगा, ठीक है। तो sp वाला कार्बन है वो इसके इलेक्ट्रॉन को खींचता है, इसके इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, तो इसका नेगेटिव चार्ज क्या होगा, कम होगा, ठीक है। अब sp2 है, sp2 की इलेक्ट्रोनेगेटिव होती है लेकिन sp से कम होती है, तो वो इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करेगा, तो इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करेगा लेकिन कंपेरेटिव इस वाले का, इस वाले एसिड से कंपेरेटिव कम अट्रैक्ट करेगा, तो इसका नेगेटिव चार्ज कम होगा लेकिन थोड़ा कम होगा, ठीक है। sp की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो सबसे, sp3 हाइब्रिडाइजेशन की इलेक्ट्रोनेगेटिव तो सबसे कम होती है, तो ये इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करेगा लेकिन इतना अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा, तो फिर है ना इसका नेगेटिव चार्ज थोड़ा ही कम होगा। तो यहाँ पर देखो जिसका नेगेटिव चार्ज जितना ज़्यादा कम होता है उसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होती है। तो देखो सबसे ज़्यादा नेगेटिव चार्ज किसका कम हो रहा है, इस वाले एसिड का। इस वाले एसिड का नेगेटिव चार्ज कम हो रहा है तो इसकी स्टेबिलिटी क्या होगी, ज़्यादा होगी, इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी। दैट मीन्स ये सबसे ज़्यादा स्टेबिलिटी ज़्यादा ही मीन्स ये इससे बन रहा है, ये इससे ज़्यादा बन रहा है, ये इससे ज़्यादा बनेगा तो ये बहुत टूटेगा, ये टूटेगा तो दैट मीन्स ये सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा। तो इनका एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर आ जाएगा सी, ये सबसे ज़्यादा एसिडिक, फिर देन ये, फिर देन ये। Thank you.